नमस्कार दोस्तों। अरे भाई सुन, अरे यार तू बीच वीडियो में क्यों आ जाता है? देखिए यार प्रॉब्लम ये है कि अभी मैंने अपने फ़ोन से एक वीडियो रिकॉर्ड किया है और वो एक जीबी से ऊपर का निकल गया है और मुझे उसको यूट्यूब पे अपलोड करना है। डेटा बिल्कुल भी बचा नहीं है, थोड़ा सा डेटा है। मैं चाह रहा हूँ कि वीडियो Compress हो जाए और क्वालिटी भी डाउन ना हो, एज it is quality रहे और साइज़ छोटा हो जाए। देखिए इसका बहुत बेस्ट सॉल्यूशन है, फ्री का सॉफ्टवेयर है, यूट्यूब पे वीडियो अपलोड करता है या कहीं भी मेल से भेजता है या इंटरनेट पे अपलोड करके भेजता है। अगर बड़ा वीडियो बन गया है, एक जीबी का वीडियो भी 100 एमबी तक Compress कर सकता है और बहुत तेज़ी के साथ में। चल जल्दी से बताता हूँ। तो देखो ये वो वीडियो है जो हमने अपने फ़ोन से भी रिकॉर्ड किया है और इसकी प्रॉपर्टी हम यहाँ पे चेक कर लेते हैं। ये वीडियो 675 एमबी का है। इस वीडियो को प्ले करके देख लेते हैं किस क्वालिटी में ये वीडियो प्ले होता है। तो कुछ इस तरह के कुछ वीडियो है इसके अंदर। अब इस वीडियो को अगर हमें Compress करना है और मिनिमम से मिनिमम जो इसका साइज़ है वो करना है और इसकी जो क्वालिटी है वो एज it is रहे, उसके लिए एक फ्री सॉफ्टवेयर आता है और सॉफ्टवेयर भी इतना कमाल का है कि बस आपको आनंद आने वाला है। एक रुपया आपको सॉफ्टवेयर के लिए नहीं देना है। सॉफ्टवेयर का नाम है handbrake. अब ये आपके कार वाला handbrake नहीं है, ये handbrake सॉफ्टवेयर बहुत ही गजब तरह से काम करता है। फ्री है, ओपन सोर्स है, यहाँ पे आप देख सकते हो। सो ये कन्वर्ट करता है बहुत सारे वीडियो फॉर्मेट्स को और Compress करता है। सो ये मैक के लिए भी अवेलेबल है और बहुत सारे और अदर प्लेटफॉर्म के लिए भी है। अगर आपके पास लिनक्स है, विंडोज़ है और मैक ओएस है, आप डाउनलोड कर सकते हो, नो प्रॉब्लम। डाउनलोड करने के बाद आप इसे इंस्टॉल कर लीजिए। इंस्टॉल करने के बाद कुछ डेस्कटॉप पे इस तरह का आपको इसका आइकन दिखाई देगा। देखो वैसे तो ये सॉफ्टवेयर आ, कुछ अलग चीज़ करने के लिए बनाया है, लेकिन इसका जो आइकन है वो उन्होंने कुछ बहुत ही अच्छा पार्टी जैसा कुछ बनाया है। इस पर एक यहाँ पे अनानास है और एक जूस का गिलास रखा है, पता नहीं क्यों रखा है, वो इनकी मर्जी है। फिलहाल इस पर हम डबल क्लिक करेंगे और handbrake सॉफ्टवेयर को यहाँ पे इस तरह से रन कर लेंगे। तो जब पहली बार आप handbrake को रन करेंगे या ओपन करेंगे तो इस तरह का इंटरफेस आएगा। यहाँ पे आपको सिंपल करना क्या है, या तो आपको यहाँ पे अपना फोल्डर सेलेक्ट कर लेना है, यहाँ पे क्लिक करके आपको फाइल सेलेक्ट कर लेनी है, या फिर अगर फाइल इस तरह से डेस्कटॉप पर है तो इस सॉफ्टवेयर के अंदर सिर्फ आपको ड्रैग करके ले जाना है। तो यहाँ से मैं उठा के इसे ड्रैग करके सॉफ्टवेयर के अंदर ले जाता हूँ। कुछ ही देर में स्कैनिंग होगी और इस तरह का इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। मैं थोड़ा सा इसे इधर खिसका लेता हूँ। तो यहाँ पे हमने handbrake के अंदर अपने वीडियो को अपलोड कर दिया है या सेलेक्ट कर लिया है। अब देखो वीडियो की सारी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे दिखाई दे रही है, उसका टाइटल दिखाई दे रहा है कि कितने मिनट का वीडियो है। यहाँ पे इसके नीचे आपको कुछ प्रीसेट्स दिखाई देंगे। अब ये प्रीसेट्स क्या है इनको समझ लीजिए, फिर हम कस्टम भी समझेंगे, ये अलग-अलग चीज़ें हैं। देखो प्रीसेट पे जैसे आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे जनरल प्रीसेट्स दिए गए हैं और यहाँ पे ये जो सबसे आगे दिया गया है ना, ये है आपके वीडियो के पिक्सल्स। यानी अगर आप इस पिक्सल्स पे वेरी फास्ट वीडियो को एनकोड कराते हो तो सिंपल इसे सेलेक्ट कर लो। यहाँ पे ये फ्रेम रेट दिया गया है, यहाँ पे पिक्सल दिया गया है। इसी तरह से एक बहुत लंबी लिस्ट यहाँ पे दी गई है।
मैं ये पूरी लिस्ट आपको दिखा देता हूँ। ये जनरल लिस्ट है। यहाँ पे सबसे पहले वीडियो की जो क्वालिटी है वो दी गई है, उसके बाद फ्रेम रेट दिए गए हैं। जब आप handbrake को ओपन करेंगे तो यहाँ पे ये फास्ट वाला जो है वो आपको डिफ़ॉल्ट में दिखाई देगा। तो जैसे जैसे आप नीचे स्क्रॉल करेंगे आपको क्या दिखाई देगा, आपको यहाँ पे एक वेब का ऑप्शन दिखाई देगा। अब देखो जो यूट्यूबर हैं, जो यूट्यूब पे वीडियो अपलोड करते हैं, अब उन्होंने वीडियो एडिट कर लिया किसी सॉफ्टवेयर से, वो चाह रहे हैं कि ठीक है इस वीडियो का साइज थोड़ा सा कम हो जाए लेकिन क्वालिटी एज इट इज़ रहे। तो देखो यहाँ पे ऑप्शन आपको मिलता है फोर के का। आप यहाँ पे फोर के क्वालिटी में, टू के क्वालिटी में, एच डी क्वालिटी में आप अपने वीडियो को एनकोड करा सकते हो सिंगल क्लिक के साथ में। तो सबसे पहले यूट्यूबर्स के लिए मैं कराऊंगा, उसके बाद कस्टम आपको बताऊंगा। कस्टम भी अगर आपको सेट करना हो तो किन चीज़ों का ध्यान रखना है। तो देखो यहाँ पे आपको तीन चीज़ें दिखाऊंगा। सबसे पहली तो ये जर्नल में जो वेरी फास्ट वाला ऑप्शन दिया गया है, ये आपकी क्वालिटी को कितना बना के रखता है और साइज़ को कितना कम करता है। उसके बाद जो यूट्यूबर हैं उनके लिए मैं आपको यहाँ पे करके दिखाऊंगा। उसके बाद एक कस्टम सेटिंग मैं आपको बताऊंगा जिससे आप साइज़ को और भी बहुत कम कर सकते हो। तो सबसे पहले हम चलते हैं वेरी फास्ट वाले मोड पे। यहाँ पे आपको ये सेलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ से आपको ब्राउज करना है कि आपको जो फाइल है जो आपको Compress करनी है वो किस लोकेशन पे ले जाके आपको सेट करनी है। तो यहाँ से आप ब्राउज करेंगे और मैं यहाँ पे सेलेक्ट कर लेता हूँ डेस्कटॉप को और यहाँ पे एक नाम दे देता हूँ, ठीक है, डेमो वन मैंने यहाँ पे नाम दिया और इसे सेव किया। सो यहाँ पे सिंपल आपको क्या करना है, स्टार्ट एनकोड करना है और थोड़ी देर के लिए ना शांति से आपको बैठ जाना है अपने सिस्टम के सामने। तो ये क्योंकि ऑप्शन वेरी फास्ट है तो ये बहुत जल्दी आपके वीडियो को Compress करने की कोशिश करेगा। तो यहाँ पे आप देख रहे हो रिमेनिंग टाइम यहाँ पे चल रहा है और यहाँ पे वो टाइम चल रहा है जितना टाइम इसको Compress करने में लगेगा। तो थोड़ी देर हम बैठ लेते हैं। तो जो हमारा डेमो वन वीडियो है वो एनकोड हो गया है। इस वीडियो को हम इसके बराबर में रखते हैं और इस पे राइट क्लिक करके चेक करते हैं कि ये कितने साइज़ का हो चुका है। तो, तो आप यहाँ पे देखो 104 एमबी का ये वीडियो बन चुका है और हमारी ओरिजिनल फाइल की जो प्रॉपर्टी है उसको चेक करते हैं वो हो जाती है छः सौ पचहत्तर एम बी। तो आपको अंदाज़ा लग गया होगा कि ये जो सॉफ्टवेयर है वो कितना Compress कर देता है। अब Compress तो हो गया, अब क्वालिटी भी चेक कर लेते हैं। तो पहले तो ओरिजिनल वीडियो को प्ले करते हैं। तो यहाँ पे आप देखो ये ओरिजिनल वीडियो हो गया हमारा। उसके बाद डेमो वन को प्ले करते हैं तो ये हो गया डेमो वन हमारा। पिक्सल्स कहीं से नहीं फटे हैं, बहुत अच्छे पिक्सल्स आ रहे हैं और साइज़ बहुत कम हो गया है। चलिए अब हम चेक कर लेते हैं कि अगर हम YouTube के लिए इस वीडियो को अपलोड कर रहे हैं, YouTube के लिए Compress कर रहे हैं, तब ये क्या करेगा। और सबसे लास्ट में जो मेरी सबसे ख़ास सेटिंग है जिस पे फाइल साइज़ और भी अच्छा Compress होता है और क्वालिटी भी बिल्कुल नहीं जाती है, उसको चेक करेंगे। सो यहाँ पे हम जाएंगे जनरल ऑप्शन के नीचे वेब पे और वेब पे हम सेलेक्ट कर लेंगे यहाँ पे जो अभी हमने एच डी ऊपर लिया था, फ्रेम रेट ले लेंगे 60 एंड यहाँ पे हम सेलेक्ट करेंगे विमियो और यूट्यूब के लिए।
सो इसको भी एक बार फिर से हम एनकोड करेंगे। ब्राउज पे अगर हम जाएंगे और फाइल का नाम अलग से दे देंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। तो डेमो वाई टी में इसको नाम दे देता हूँ और यहाँ से इसको मैं सेव करूँगा और उसके बाद स्टार्ट एनकोड। सो इसके बाद में हम बात करने वाले हैं कस्टम सेटिंग्स के बारे में, जो और भी अच्छे से Compress करता है। तो वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखेगा, बहुत काम में आने वाला है आपके। सो फाइनली हमारा वाई टी वन वीडियो भी इनकोड हो चुका है। इस पर हम राइट क्लिक करके सबसे पहले प्रॉपर्टी चेक करेंगे। तो यहाँ पे हम देखेंगे कि ये वीडियो दो सौ छह एम बी का बना है। डेमो वन जो था वो बना था सौ एम बी का। इसकी क्वालिटी हम चेक कर लेते हैं। आप क्वालिटी देख सकते हैं कितनी बेस्ट क्वालिटी में ये वीडियो आया है। और ये जो वीडियो है वो दो सौ एम बी का क्यों बना है, क्योंकि यहाँ पे जो फ्रेम रेट था वो सिक्सटी हो गया था। तो इसका भी बहुत बड़ा अंतर पड़ता है, क्योंकि जो वीडियो आप रिकॉर्ड कर रहे हैं उसमें फ्रेम रेट की बड़ी अहम भूमिका होती है। अब मैं बात करने वाला हूं आपसे कस्टम सेटिंग्स के बारे में, जिसमें वीडियो और भी Compress हो जाएगा और क्वालिटी भी बिल्कुल नहीं जाएगी। लेकिन उससे पहले अगर आपको मेरे पढ़ाने का तरीका ज़रा भी अच्छा लगता है, आप चाहते हो कि एक आपको ऐसा कोर्स मिले जो लाइफ चेंजिंग हो, बहुत सारी चीज़ सीखो आप उसके अंदर और उसमें इंटरनेट की भी आपको ज़रूरत ना पड़े, तो ये छोटा सा एक क्लिप है, आगे आप ज़रूर देखिए।
क्या आपको पता है कि आप ये वीडियो देखने के बाद आप में से कोई पांच लकी लोग अपना साढ़े सात हज़ार रुपये का फ़ायदा कर सकते हो हमारे सारे प्रीमियम पेन ड्राइव कोर्सेज पर। चलिए जल्दी से समझा देता हूँ।
तो आपको करना क्या है, आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में जाना है। यहाँ पर आपको ज्वाइन पेन ड्राइव कोर्स का ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। इससे आप पहुँच जाएंगे हमारी ऑफलाइन पेन ड्राइव कोर्स की वेबसाइट पर। यहाँ पर आपको एक पेन ड्राइव कोर्स दिखाई देगा, A to Z computer mastery course. इस कोर्स में पूरे उन्नीस प्रोफेशनल कोर्सेज शामिल हैं जो कि लाइफ टाइम वैलिडिटी के साथ आपको मिलने वाले हैं, जिसके साथ आपको हमारा खूबसूरत सा ये एक्सेल मग, हमारा प्रीमियम माउस पैड जिस पर भी बहुत सारे शॉर्टकट कीज आपको प्रिंट करके मिलेंगे, एक फ्री ओटीजी और हमारा जो पेन ड्राइव है वो मिलेगा, जो कि आपको लाइफ टाइम वैलिडिटी के साथ में मिलता है, जिस पर आपको कभी भी इंटरनेट की आवश्यकता नहीं होगी हमारे कोर्सेज को देखने के लिए। ये पेन ड्राइव चार डिवाइसेस पे काम कर सकता है, आपके pc पर, आपके मोबाइल फ़ोन पर, टैब पर और आपके एंड्रॉयड स्मार्ट टीवी पर। अब यहाँ पर इस समय अगर इस कोर्स को आप बाय करते हैं तो यहाँ पर साठ परसेंट का डिस्काउंट चल रहा है, जिससे ये कोर्स आपको लगभग चार हज़ार रुपये का पड़ेगा। लेकिन अगर आप कूपन कोड यूज़ करते हैं, जो अभी मैं आपको बताने वाला हूँ, तो आप में से पांच लोगों को ये कोर्स केवल और केवल ढाई हज़ार रुपये में मिल जाएगा। तो यहाँ पे आपको कूपन कोड यूज़ करना है double nine P C double two और इसको यहाँ पे अप्लाई कर देना है। जैसे आप कूपन कोड अप्लाई करेंगे तो आप देख रहे हैं ये कोर्स आपको केवल चौबीस सौ निन्यानवे यानी पच्चीस सौ रुपये का मिलेगा। तो जो भी पांच लोग पहले ये कूपन कोड यूज़ करेंगे उनको इस कूपन कोड का फ़ायदा मिल जाएगा। सो आशा करता हूँ कि ये पेन ड्राइव कोर्स आप ज़रूर ज्वाइन करेंगे। अब आपको सबसे आखिरी और सबसे पावरफुल इसका एक सेटिंग मैं आपको बताने वाला हूँ, जिससे ये जो वीडियो है हमारा छः सौ पचहत्तर एम बी का, ये रहने वाला है केवल और केवल sixty four point.
नाइन एम बी में, और क्वालिटी भी अनमैच्ड, बहुत ही क्रिस्टल क्लियर, जैसे हमारे ये छः सौ पचहत्तर एम बी की वीडियो की क्वालिटी है सेम एज वैसे ही, बहुत ज़्यादा क्वालिटी डाउन नहीं जाने वाली है और हम इसे करने वाले हैं साठ से पैंसठ एम बी के बीच में। सो, आपको सबसे पहले handbrake को ओपन कर लेना है और यहाँ पे अपने जो मेन वीडियो है उसको ड्रैग करके ले जाना है। देखो इतना तो आपने कर ही लिया है। इसके बाद में आपको यहाँ से फास्ट से इसको सेलेक्ट करना है वेरी फास्ट वाले मोड पे और इसके बाद आपको जाना है वीडियो वाले मोड पे। अब देखो यहाँ पे कुछ सेटिंग्स हैं जो आपको समझनी है ताकि ये बहुत अच्छे से परफॉर्म करे। सो यहाँ पे जो फ्रेम रेट तीस दे रखा है इसको सेलेक्ट करके आपको ले जाना है सेम एज सोर्स पे। इसके बाद यहाँ पे आपको ऑप्शन दिखाई देगा कॉन्टेस्ट क्वालिटी, इसको यहाँ पे 24 के बजाय हमको सेट करना है 28 पे ले जाके। सो मैं यहाँ से इसको 28 पे सेट कर लेता हूँ। वैसे तो आप इसे कहीं भी ले जा सकते हैं, लेकिन वो बहुत ज़्यादा लोअर क्वालिटी हो जाएगी और वीडियो भी आपका उतना अच्छा आपको नहीं दिखाई देगा। तो अगर वीडियो आपको अच्छा देखना है, आपको आ, सारी चीज़ें ठीक से दिखाई दें, आपकी क्वालिटी भी डाउन ना हो, तो ये सेटिंग आपको यहाँ पे चेंज करनी है। इसके बाद में यहाँ पे एनकोडर ऑप्शन आएगा। सो यहाँ पे आपको ऑप्शन दिखाई देगा वेरी फास्ट का, तो वेरी फास्ट सेलेक्ट कर लीजिए। एनकोडर प्रोफाइल में जाके आपको यहाँ से हाई को क्लिक करना है। सो हाई हमने यहाँ पे क्लिक कर लिया है। तो इसके बाद अब क्या करना है, हमको फाइल को सिर्फ और सिर्फ अब एनकोड कराना है। तो ब्राउज पे चले जाइए, जहां भी जिस भी लोकेशन पे आप कराना चाह रहे हैं कर लीजिए। तो मैं वाई टी टू जो मैंने फाइल बनाई थी उसकी जगह वाई टी थ्री में यहाँ पे सेलेक्ट करके इसे सेव कर देता हूँ और यहाँ से स्टार्ट एनकोड पे क्लिक कर देता हूँ। सो हमारा वीडियो जो है वो एनकोड हो चुका है और अब राइट क्लिक करके इसकी प्रॉपर्टी मैं आपको चेक करा देता हूँ। तो यहाँ पे आप देखिए इसकी जो प्रॉपर्टी आई है वो आई है छियासठ पॉइंट एक एम बी। सो इसको अब चलिए तो इसको हम प्ले करके देख लेते हैं। ये हमारा जो अभी लास्ट वीडियो है जो हमने कंप्रेस किया है उसकी क्वालिटी है। क्वालिटी में कहीं भी कंप्रोमाइज़ नहीं किया है हमने। एंड ये हमारा ओरिजिनल वीडियो है। सो, आशा करता हूँ ये जो वीडियो है आपको ज़रूर पसंद आया होगा। इस वीडियो के बारे में आपके क्या विचार हैं नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। हमारे सोशल मीडिया के लिंक भी नीचे दिए गए हैं। इंस्टाग्राम पे आप हमें फॉलो कर सकते हैं, टेलीग्राम पे फॉलो कर सकते हैं और फेसबुक पर भी हमें आप फॉलो कर सकते हैं। इसके अलावा हमारे और जो चैनल्स हैं उनके भी लिंक हैं, जाइए subscribe करिए और ढेर सारे ज्ञान का आनंद उठाइए। मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।